ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बीएड अभ्यर्थियों की प्राथमिक शिक्षक भर्ती में एलिजिबिलिटी मैटर पर 11 अगस्त 2023 को दिए गए फैसले के बाद से अन्य राज्यों पर इसका असर अब धीरे धीरे दिखने लगा है। एक राज्य में ऑनरेबल हाईकोर्ट ने भर्ती प्रक्रिया पर स्टे दे दिया है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद से। क्या है पूरा मामला जानना और समझना आपके लिए बेहद जरूरी है अगर आप बीएड या फिर डीएलएड पक्ष से जुड़े हुए हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। ये मामला जुड़ा हुआ है छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट से। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, छत्तीसगढ़ में एक प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती प्रक्रिया रनिंग में है, जिसको लेकर के वहां के डीएलएड अभ्यर्थियों ने ऑनरेबल हाईकोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया, जहां पर डीएलएड के वकीलों के द्वारा ये सूचना दी गई कि जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है आने वाले दो हफ्ते में इसका रिजल्ट जारी होना है। उससे पहले 11 अगस्त को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बीएड को बाहर करते हुए उनको अयोग्य घोषित कर दिया गया था। इसी का संज्ञान लेते हुए उन्होंने प्रेयर किया था ऑनरेबल छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट से कि बीएड अभ्यर्थियों के रिजल्ट पर रोक लगा दी जाए और उनको अयोग्य घोषित कर दिया जाए छत्तीसगढ़ की प्राथमिक शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे नेक्स्ट डेट 21 अगस्त 2023 यानी आज ही इस केस की हियरिंग हुई है, जिसमें ऑनरेबल छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट ने माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हवाला देते हुए पूरी भर्ती प्रक्रिया पर स्टे लगा दिया है। साथ ही साथ राज्य सरकार को दो हफ्ते का समय दिया है और जितने भी रिस्पोंडेंट हैं उनको रिजवाइंडर सबमिट करने के लिए यहाँ पर बोला है। यानी कि आने वाले दो हफ्ते तक इस पूरी भर्ती प्रक्रिया पर स्टे रहेगी और जब तक राज्य सरकार अपना पक्ष स्पष्ट नहीं करती है तब तक ये भर्ती प्रक्रिया आगे प्रोसीड नहीं हो सकती है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के आधार पर ये ऑनरेबल छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट ने फैसला दिया है। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे रिस्पोंडेंट में कौन कौन है, डायरेक्टर, उसके अलावा छत्तीसगढ़ प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड और national council for teacher education यानी एनसीटीई। तो सभी को आंसर काउंटर फाइल करने के लिए बोला गया है और दो हफ्ते का समय दिया गया है अपना आंसर काउंटर फाइल करने के संदर्भ में। तो ये केस बहुत महत्वपूर्ण होगा। अन्य राज्यों में इसका किस प्रकार से प्रभाव पड़ रहा है ये एक उदाहरण सेट करेगा अन्य सभी राज्यों में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।